Hello everyone, तो आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं EP3 के बारे में, यह किस सिलेवर्स का टॉपिक है मैं आपको बता देती हूँ, तो यह हमारा BA 3rd Semester का UP State की सभी University के लिए BA 3rd Semester का English Literature का पेपर टाइटल, जिसका पेपर टाइटल है British and American Drama, ठीक है, उसके सिलेवर्स में यह टॉपिक है, unit second में, जो है हमारी elements of drama, ठीक है, unit first मैंने अच्छे से complete करवा दिये, उसके सारे टॉपिक, उसका वीडियो का लिंक description में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख ठीक है, और आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे epithet होता क्या है, और इसके बारे में BA 3rd Semester के लिए क्या important है इसमें, मतलब इस topic के अंदर क्या important है, BA 3rd Semester के लिए ठीक है, उसको हम देखेंगे, तो पहले यह समझ लेते हैं कि epithet होता क्या है, simple language में समझ लेते हैं, तो epithet permanent होता है, जैसी कि हम किसी का nickname, किसी की विशेष्टा, कोई baby होता है, वो मतलब बहुत जादा गोरा है, तो हम उसको nickname दे देते हैं, मतलब इंडिया में जादा तर भूरा-भूरा कहने लगते हैं, वो permanent नाम बन जाता है, उसका आगे तक, मतलब सब लोग nickname में भूरा ही बु जैसा कि आगे जुड़ जाता है, उसकी विशेष्टा जुड़ जाती है, जैसा कि अकसर होता है, कि जैसी कि आप Alexander the Great, ठीक है, तो Alexander के नाम के आगे उसके बारे में एक विशेष्टा जुड़ गया है, एक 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 जुड़ गया है, जुड़ गया है, दा गिरेट, और वो उनके नाम की विशेष्टा पदा चल रही है, एक ही वर्ड से हम उनके करेक्टर को अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है, तो ऐसी ही वर्ड में लग सकता है, और वो पर्मनेंट हो जाता है, काफी अकसर उसका यूज होता है, आपने Alexander the Great तो सुनाई होगा, है ना, और जैसी कि एक example ले लेते हैं, Romeo और जिलिएट, इनके बारे में ये Shakespeare का ड्रामा है ठीक है, Romeo जिलिएट, इनके नेम को अकसर ये कहा जाता है, star cross lovers कहा जाता है, Romeo और जिलिएट को, ठीक है, star cross lovers भी कहा जाता है, तो ये इनका epithet हो गया, name ये है और epithet ये है ठीक है तो इस type से epithet होता है तो अब हम इसकी theory देख लेते हैं और हाँ भी third semester में epithet के बारे में ज्यादा detail में हमें पढ़ने की जरुवत है नहीं ठीक है very short में आ सकता है या short में आ सकता है और ज्यादा types वगयरा इसकी नहीं पूछेंगे बस simple questions आ सकता है कि epithet से आप क्या समझते है epithet क्या होता है इस type से question आएगा ठीक है short में या very short में तो आप यह देख सकते है यह short और backshot दोनों के लिए है अगर well shot में आता है तो यहां से लेकर यहां तक लिख दे और अगर short में आता है तो यह पूरा लिख दे ठीक है तो इतना काफी हो दिखा है ताकि आपको इसमें clearly दिख जाए ठीक है तो आप पढ़ते है अपना epithet epithet is originated from the Greek word epithetan शायद में इसका pronunciation गलत करती हूं पर epithetan थेटन बोलेंगे इसको epithetan ठीक है which means attributed or added attributed मतलब किसी को विशेषता को उसमें add करना ठीक है added मतलब तो पता ही है किसी चीज को ज तो epithet किस वर्ड से आया है ग्रीग वर्ड है जो epithetan उससे ये बना है और जिसका मतलब क्या है attributed और added ठीक है an epithet एक epithet is a literary device ये एक literary device है ठीक है साहित्तिक उपकरन that describe जो वर्लन करता है आप person place और object ठीक है किसी person को किसी इंसान को किसी जगय को या किसी भी वस्तू मतलब object को by accompanying or replacing accompanying मतलब जुड़ भी सकता है उसके नाम के आगे ठीक है या फिर replace भी कर सकता है जैसी कि nickname होते है पूरा ही replace कर देते है नेम से और accompanying मतलब जो हमने Alexander के आगे the great लगाया था है ना शब्द जुड़ भी सकता है या फिर उसके उसको replace भी करता है it without descriptive word और phrase मतलब phrase क्या हो words का group ठीक है तो descriptive word के द्वारा और या फिर किसी भी phrase के द्वारा इसको हटा सकते है replace कर सकते है या उसके साथ जोड सकते है epithet word को ठीक है किसी का नाम हम जैसी की मैंने example दिया था कि किसी को भूरा कहते है तो अकसर हम उसको भूरे के नाम से बुलाते है ना और वैसे ही अगर drama में हमने किसी के name के जगा है कुछ उसका कोई और name निकनेम दिया है तो वो name बार बार repeat होगा है ना repeat it throughout a piece of writing to create a sense of familiarity for the reader ठीक है मतलब जब उसका परीचे करवाएंगे तो उससे एक पहचान की मतलब बार बार repeat होगा तो वो वर्ट उसके नाम से ही संभोधित हो जाएगा कि हां ये वर्ट इस इनसान के लिए ही यूज किया गया है है ना बार बार जब यूज करेंगे उस वर family, appear, next, appear, next to or in place of a person, name, like a nickname ठीक है यानि एपिटेट आम तोर पर किसी व्यक्ति के नाम के आगे या उसकी जगह पर भी दिखाई देता है ठीक है तो रिचार्ट के बारे में कहा जा रहा है कि उनका हर्ट जो है lion का है ठीक है इस टाइप से हम add कर सकते है adjective को और ये अपने ड्रामा में जब भी कोई word यूज करते हैं ज्यादातर writers तो कुछ name को replace कर देते हैं किसी nickname से है ना तो वो ज्यादातर repeated भी होता है वो ही होता है एपिटेट एपिटेट बहुर सिंपल ही word है ठीक है I hope आपके समझ कर दोता है तो ये जगता है ये अपिटेट के लिए इसमें अब जादा की टौपिक में depending है ये धर्डर सेमिस्टर से एल्ग है ॉससे हसाप से पढ लाए है तो वो ये देख सकते है PDF आपको मिल जाएगी इसमें Types of Epithets पूरा अच्छे से Explain किया गया Epithets के बारे में तो आप इसको देख सकते हैं Example of Epithets यह सब Explain किया गया अच्छे से यहाँ पर तो आप इस PDF को पढ़ सकते हैं अगर जिनको जादा ही Deep में समझना है ठीक है और बाकी आपको सारी Classes कहां मिलेंगी तो वो हमारे Channel सर्च करिएगा YouTube पर Learn with Truth वहाँ पर आपको Playlist वाले सेशन में जाना है फिर और Playlist मिल जाएगी आपको वहाँ पर आपको सारी Classes मिल जाएगी भी यह 3rd semester की ठीक है और सासत PDF कहां मिलेंगी तो यह Telegram Group है हमारे वहाँ पर आप जाकर एड़ हो जाएगी वहाँ पर आपको भी यह 3rd semester की सारी ही PDF मिल जाएगी या तो आप इनके नेम सर्च कर लेना या फिर इनका लिंक डारेक्ट डिस्क्रिप्शन में भी दिया है वीडियो के तो वहाँ से भी देख सकते हैं ठीक है और वीडियो थोड़ी भी हैल्फ रही हो तो प्लीज लाइक जरू कर दियेगा तो अम मिलतें नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू फॉर वाचिंग